हेलो फ्रेंड्स, इस video में हम स्लाइडर को स्टाइल करेंगे। तो हमें चलना होगा वी एस कोड में और सबसे पहले स्टाइल करने से पहले यहाँ पर मुझे एच टी एम एल में एक और चीज़ ऐड करनी थी। सो रेटिंग्स के जो स्पैन है उसके अंदर मैं और एक स्पैन ऐड करूँगा और यहाँ मैं लिखूँगा स्टार। ठीक है, हम एक स्टार आइकन ऐड करेंगे आगे। सो और ये जो दो स्पैन है, रिव्यू और जो ईयर का स्पैन है, वो मुझे रेटिंग के स्पैन से निकालना था। ठीक है, सो ये एक स्पैन होगा और ये दो अलग होंगे। ठीक है, सो ये मुझे करना था, इसको मैं सेव कर लेता हूँ। और अभी slider dot component dot S C S S में आना होगा और यहाँ पर हमको क्लासेस ऐड करने पड़ेंगे। सो सबसे पहला क्लास है स्लाइडर, तो इसको मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पर मैं लिखूँगा डॉट स्लाइडर और इसके अंदर जैसे कि स्ट्रक्चर है, स्लाइडर के अंदर और एक डिव है स्लाइड। सो यहाँ पर मुझे लिखना होगा स्लाइड। ओके, और उसके बाद स्लाइड के बाद क्या है, स्लाइड बीजी। सो उसके लिए हमको फिर से डॉट स्लाइड बीजी लिखने की ज़रूरत नहीं है। उसके लिए हम क्या करेंगे, एम्परसन लेंगे हाइफन बीजी। ठीक है, सो यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हो स्लाइड है, ये भी स्लाइड है, तो यहाँ पर फिर से स्लाइड लिखने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर स्लाइड की जगह पे हम एम्परसन डाल देंगे, हाइफन, फिर जो आगे हमने डाला है बीजी वो। ओके फ्रेंड्स, सो यहाँ पर हो गया ये। और उसके अंदर हमारे पास इमेज है, तो इमेज में भी मैं एक और क्लास ऐड कर लूँगा और उस क्लास का नाम हम देंगे slide B G hyphen image. Okay, इसको सेव करते हैं और चलते हैं एस सी एस एस फाइल में। सो यहाँ पर मैं दूंगा एम्परसन हाइफन इमेज, क्योंकि स्लाइड हाइफन बी जी तो यहाँ से मिल जाएगा और उसके बाद हमको बाकी का ऐड करना है। तो ये हो गया करेक्ट। और उसके बाद यहाँ पर तक तो हम पहुँच गए। फिर उसके बाद स्लाइड पेन है, सो स्लाइड पेन यहाँ पर स्लाइड बीजी के बाद आता है। सो इसको मैं अगर बंद करता हूँ और इसको, तो ये एक ही लेवल पे है, स्लाइड बीजी और स्लाइड पेन स्लाइड के अंदर। सो चलते हैं एस सी एस एस में और स्लाइड के अंदर, तो स्लाइड यहाँ ख़त्म होता है और बीजी यहाँ पर, ठीक है, स्लाइड बीजी। तो स्लाइड के अंदर यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर लूँगा ampersand hyphen pane. Okay friends, so ये हो गया हमारा स्ट्रक्चर और अभी हम स्टाइलिंग ऐड करते हैं। सो यहाँ पर स्लाइडर के अंदर मैं कुछ C S S class add करता हूँ। सो डिस्प्ले फ्लेक्स, ज़्यादा डिटेलिंग में नहीं जाऊँगा बिकॉज ये सी एस एस का कोर्स नहीं है, आपको angular देखना है, सो ज़्यादा फोकस इस पर नहीं रहेगा। मैं क्लासेस ऐड करता हूँ और जैसे जैसे क्लासेस ऐड करूँगा वैसे मैं आपको बताते भी जाऊँगा। ठीक है, ये display flex, flex direction column रहेगा, जस्टिफाई।
कंटेंट हमारा स्पेस बिटवीन रहेगा। ओके, हाइट हमको देनी होगी जो कि होगी thirty five R E M, और उसके बाद पोजीशन हम देंगे रिलेटिव। इसको मैं सेव करता हूँ। ओके, और उसके बाद हम बीजी को, बीजी के अंदर हम क्लास ऐड करते हैं। सो मैं दूंगा पोजीशन रिलेटिव। ओके, और उसके बाद इमेज के अंदर मैं कुछ क्लासेस ऐड करूँगा। सो हाइट हो जाएगी हंड्रेड परसेंट, विड्थ हो जाएगी हंड्रेड परसेंट और ऑब्जेक्ट फिट हो जाएगा कवर्ड। इसको मैं सेव करता हूँ और एक बार चल के देखते हैं कि यहाँ पर कैसे दिख रहा है। तो यहाँ पर कुछ ऐसे इस तरीके से दिख रहा है। तो object fit, object fit cover use करने से ये जो है इमेज है वो स्ट्रेच नहीं लगती है, ठीक है। अगर मैं ये निकालूंगा तो ये इमेज स्ट्रेच लगेगी, तो मैं इसको निकालता हूँ, सेव करता हूँ, तो आप देखोगे शायद कुछ फ़र्क पड़ा नहीं, ठीक है। तो लेकिन ये स्ट्रेच होती है इमेज। एक, एक काम करते हैं, slider component H T M L में, sorry home dot component H T M L में इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ। ओके, और इसको बंद कर देते हैं। और अभी ये जो टेक्स्ट था नीचे वो सब चला गया जो एक्स्ट्रा। सो यहाँ पर एस सी एस एस में आए हम, पोजीशन मेरे ख्याल से पोजीशन रिलेटिव सही है, स्लाइड को भी हमको देना होगा। सो यहाँ पर मैं दूंगा पोजीशन रिलेटिव। ओके, डिस्प्ले मैं दूंगा फ्लेक्स। अभी सेव करते हैं और चलते हैं ब्राउज़र में। सो इमेज तो हाँ, अभी ये इमेज इतना सा हो गया, इसको पूरा जाना चाहिए। ओके, सो इसके लिए क्या करना होगा, वो भी एक करना है, और ये जो टेक्स्ट है वो इमेज के ऊपर आना चाहिए, तो वो भी एक देखना पड़ेगा मुझे। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर जो एम्परसेंड बी जी है, स्लाइड बी जी है, उसको हम आ, और कुछ क्लासेस ऐड करेंगे। सो पोजीशन रिलेटिव के बाद मैं क्या करता हूँ, मैं एम्परसेंड लेता हूँ और आफ्टर की प्रॉपर्टी ऐड करूँगा, और उसमें हमको कुछ क्लासेस ऐड करने पड़ेंगे। सो पोजीशन एब्सोल्यूट, ठीक है, और उसके बाद टॉप से हम देंगे इसको ज़ीरो, राइट से हम देंगे इसको ज़ीरो, और बॉटम से भी इसको हम दे देंगे ज़ीरो, और लेफ़्ट से हम देंगे ज़ीरो, ठीक है। डिस्प्ले हो जाएगा ब्लॉक और कंटेंट हो जाएगा ब्लैंक।
ठीक है, इसको सेव करते हैं और चलते हैं ब्राउज़र में। कि ओके, लेकिन फिर भी इमेज ये बड़ी नहीं हुई। इमेज इमेज मुझे पूरी राइट साइड में चाहिए। सो उसके लिए हम क्या करते हैं, स्लाइड के अंदर हाइट देते हैं। सो हाइट हो जाएगा thirty five R E M, okay. और बीजी के अंदर हम क्या करते हैं, डिस्प्ले देंगे, डिस्प्ले फ्लेक्स, ओके। और यहाँ देंगे फ्लैक्स वन वन और ऑटो। इसको सेव करते हैं और चलते हैं ब्राउज़र में। तो अभी ये इमेज फिट तो हो गया बट पूरा स्ट्रेच नहीं हो रहा है। सो ये एक देखना पड़ेगा। स्लाइड को हमने दे दिया है, ओके, पोजीशन ये सही है, कुछ तो मिस हो रहा है मुझे लगता है। ठीक है, काम करते हैं, अभी स्लाइड पेन को थोड़ा सा सी एस एस डाल देते हैं। सो पोजीशन, सॉरी इसका पोजीशन एब्सोल्यूट होगा और टॉप से हो जाएगा ये 200 पिक्सल्स और लेफ़्ट से हो जाएगा ये 200 पिक्सल्स। ठीक है, इसको सेव किए, चलते हैं ब्राउज़र में। ओके, अब सही हो गया। ये पेन को पोजीशन एब्सोल्यूट देना था। तो अभी जैसे कि आपको दिख रहा होगा ये इमेज फिट हो गया ठीक से और यहाँ पर जो है सारा टेक्स्ट और हेडिंग्स दिख रही है, पर अभी मुझे ग्रेडियंट चाहिए यहाँ पर। सो ग्रेडियंट के लिए हमको क्लास ऐड करनी होगी यहाँ पर। ठीक है, तो यहाँ पर मैं दूंगा बैकग्राउंड इमेज और ग्रेडियंट के लिए एक साइट है C S S gradient dot I O. तो यहाँ से आप जो कलर है ये ब्लैक सेलेक्ट कर लेना, ठीक है, हैश कोड, और यहाँ से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं ग्रेडियंट। ठीक है, तो यहाँ पर आपको ये जो है इसका इसको कॉपी करना होगा और यहाँ पर इसको पेस्ट करना होगा। ठीक है, तो मैं सेव करता हूँ और चलते हैं ब्राउज़र पे। तो अभी आपको दिख रहा होगा यहाँ पर थोड़ा सा ग्रेडियंट आ गया है। हम्म, ये ऐसे क्यों हो गया, इमेज कहाँ गायब हो गया? ट्रांसपेरेंट है या नहीं इमेज? ओके, बैकग्राउंड मुझे लगता है ट्रांसपेरेंट सेलेक्ट करना पड़ेगा, आई थिंक सो। और कौन से ऑप्शन है यहाँ पे? नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं। अ, अगर ये नहीं वर्क करेगा तो अपना खुद का लिखना पड़ेगा ग्रेडियंट का क्लास, बट ये वर्क करना चाहिए, आई डोंट नो।
एक सेकेंड गाइस, मुझे थोड़ा देखने दो। हाँ, अच्छा, इसको मैंने पूरा राइट साइड में लेके गया। अब देखते हैं, इसको मैं कॉपी करता हूँ और फिर से इसको रिप्लेस करते हैं इससे। ठीक है, सेव किया, चलते हैं ब्राउज़र में। अभी भी ओके, अभी ठीक लग रहा है। ठीक है, तो ये थोड़ा और ब्लैक हो सकता है मेरे ख्याल से। ठीक है, ग्रेडियंट तो आ गया। अगर मैं इसको कमेंट आउट करता हूँ और अगर मैं देखता हूँ इस पर तो देखो कि इमेज, ठीक है ना, ग्रेडियंट नहीं आ रहा है। अगर मैं इसको वापस से अंडू करता हूँ तो यहाँ पर ग्रेडियंट ओके, यहाँ से ये ग्रीन हो गया है थोड़ा सा और ये ब्लैक हो गया। ठीक है, तो यार ये ग्रीन की ज़रूरत है क्या हमको, या फिर इसको ज़ीरो कर दे, ऐसा कुछ है? ओके, है ऐसा। ठीक है, लेट्स से इसको मैं फिर से कॉपी करता हूँ। थोड़ा सा आप देख लो अपने हिसाब से, अगर आपको कुछ और मेथड लगती है सही तो वो भी आप कर सकते हो, या फिर ये वाली भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि इसमें ओके, इसमें जो है राइट साइड में ग्रीन चला गया। राइट साइड में मुझे ब्लैक चाहिए था एक्चुअली। इसको ऑपोजिट कैसे कर, ये थोड़ा सा, हाँ ये ठीक है, ब्लैक। राइट साइड में कुछ भी नहीं है देखो यहाँ पर। ये एक बार लास्ट ट्राई कर लेते हैं, इससे अगर सही दिखेगा तो ठीक है, वरना फिर देखते हैं कुछ और। अभी देख लेते हैं एक सेकेंड। ओके, ये ब्लैक हो गया, इसको थोड़ा और कर सकते हैं शायद से ब्लैक, राइट? थोड़ा और अगर मैं करूँगा डार्क, ठीक है 40 पे रखते हैं और इसको एक बार कॉपी कर लेते हैं। यहाँ से यहाँ से 40% करेंगे तो हो जाएगा, इस कुछ करने की ज़रूरत नहीं है बाकी। अब ठीक लग रहा है मुझे, ऐसा लग रहा है 40% पे थोड़ा सा क्या करें, 60 कर दे। हम्म, थोड़ा सा ब्लैक और हो गया, मुझे ठीक लग रहा है। 60 या 70 पे चलते हैं। हम्म, ये थोड़ा टेक्स्ट दिख रहा है अभी, इसको भी थोड़ा स्टाइल करेंगे, लेकिन ठीक है ग्रेडियंट थोड़ा लग रहा है मुझे। अगर मैं ग्रेडियंट को बंद कर देता हूँ तो क्या होगा देखते हैं। ओके, यहाँ से ग्रेडियंट, ये तो ऑलरेडी थोड़ा ब्लैक था। यस, थोड़ा अच्छा लग रहा है। ठीक है, ये आप अपने हिसाब से देख लो आपको कितना सही है और कितना नहीं लगता है, क्योंकि मुझे पता नहीं 100% किया तो क्या होता है, देखते हैं। कुछ नहीं, ज़्यादा फ़र्क नहीं है, बट 70 ही रखते हैं, थोड़ा सा इमेज बहुत ज़्यादा डार्क हो जाएगी वरना।
ओके गाइस, तो यस ये ठीक है यार, सेवेंटी परसेंट। ओके, यहाँ से अगर मैं कॉपी भी कर लूँ <laughs> जस्ट फॉर सेफ साइड, अब देखते हैं, ठीक है सेवेंटी परसेंट रखते हैं। तो इस तरीके से हमने इसकी स्टाइलिंग कर ली स्लाइडर लेआउट की। अभी हम नेक्स्ट वीडियो में ये जो मेटा डेटा है, ठीक है, इसकी स्टाइलिंग करेंगे। सो यहाँ पर जो मेटा है पेन के अंदर ये जो मेटा है इसको स्टाइल करेंगे, तो ये सारा स्टाइलिंग हो जाएगा। वीडियो थोड़ा लंबा हो गया, ठीक है, लेकिन अपना ये कंप्लीट हो गया। सो इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।